हम सब एक है हमारी मांगे पुरी करो वर्ना खुर्ची पुरी करो हम सब एक है हमारी मांगे पुरी करो हम सब एक है हम सब एक है रिक्सा चालाग मालनके पुरी करो अधूरुसे चालाग मालनके शंगर्ण सुईत कुर्थिषिमित imaginожд appearing महाराक्टर राजी जाओदी नी एनरे लुजु लेगरोजी और राजी वपी बंदिछ आवान में याठिकानी करना दालेला है महाराट्र राजी जाओदी जिला रुभा राजी मेड़ार बड़ती बंदिछ दें सब्सक्ते आतरताल मालकाँ चाची करने मुनिणया है दातर बादी द्यारासी है को टलादी यसूरस सब्सक्ताव नहीं सब्सक्ता लिखती कर्या आज आजै common करने वाडने लाए तया नुश्यंगान तो तामर तो लड़ लड़ करने ला तयावा आशे आमची मागनिया तो कमी करने ली त्यावा इस एपकुमी करने लाए जिद्या खुली धने कुछ खुल दने तो परिष्लाग निक्षिया चालका है तेच बर्मिट विसलागा है तो आम जा गरहाची दर संग्याद दरली आम चा परिवलाची तो आमस यह कुटिच मदधान होता है अजिने अखिया के परिवलाची तो आमस यह लिए अफियो जान जालका संग्या तो आमना अचे अथिवलाची थाएगाची तो आपको मदधानरसंग देने दिने देवा अणि एतने अविद परवासि वह ठूकाई चे उलाउ पर गाने हैं तो आथका बंध करने दिया ओवा आटो निक्षा चालक मालक संगटना सयुत कृूती समीधी जो हाली में कुछी दिन पहले गरीबों के मसले हल करने पे रिक्षा संगटना के मसले हल करने पर बनाई गई थी हमारे नेते जो महराश्टर से आयो है नरेंदर जी गायकवाड साथ उनके नित्रतों में बनी थी मुझे सभी लोगों ने यहां एक जगे आके रमुक मारदक्षक का जो ओदा दिया मेरे पीता जी का जो सपना था कि सारे लोग एक आए रिक्षा यूनियन कभी एक नहीं होती ऐसा सब का मानना था पर आज एक ही जगे पे एक ही प्लाटफॉर्म पे सारी यूनियन आके एक जगे खड़े रहके दिख्षा कि जो भी महांगे गरीबों के जैसे जो खुले परवाने 97 से बन थे आज अचानक चालूगर की कोई भी परवाना कितने भी परवाने लेता ये तात्कार में बंध होने चाहिए एक सबसे बड़ एहम मुद्दा है जो हमारा इंशोरेंस जो 2000 के अंदर होता था तो आज 7-8000 में हो रहा है एक गरीब आदमी 200 रुपे से 300 रुपे रोज कमाने व इनके साथ है जो इंशोरेंस के जो था वो नियम में आ चुका है नियम ऐसा बनता है जो कमर्शल वेकल थी ट्रांसपोर्ट का ट्रांसपोर्ट में कमर्शल भी आती है गरीबों का भी आता है कमर्शल ट्रकों को बढ़ना छोड़के ट्रकों के बढ़ाए तो उसमें गरीब चाहिए और नौ तारीक को संपूर्ण जिल्ला बंद का एलान किया गया है मैं आश्वासन देता हूँ हमारे नरेंद्र जी काईकवाड को साब को राश्टुवादी पाटी की ओर से और अल्चंक्या विभाग की ओर से कि हम आपके साथ खंबीर तरीके से खड़े हैं और ऐसा बंद औरंगाबाद में हूगा कि आपको कोई भी जिल्ले में उतना नहीं मिलेंगा इतनी ताकर चेंअ औरंगाबाद हम बंदोबस करने वाले है और एक बताना चाहते हैं ये बंद कलेक्टर आफिस के सामने होगा या तो आटियोस आफिस के सामने होगा धर्मना अंदोलन के मारफ़क या अंदोलन होने वाला है अगर ये मांगे हमारी पूरी नहीं की जाती है तो ये और ही तीर्व तरीके से हम इसको करेंगे चाहे फिरो रस्ता रोको अंदलोनो या चक्का जाम यह आज हम चक्का जाम नहीं करके सिर्फ आंदोलन कर रहे हैं इसमें गाड़ा तो पूरे बंद रहेंगे 100% लेकिन एमरजेंसी की तौर पे मेडिकल का कोई रहता है पेशेंट तो उसको सुवीदा देने का काम हम करने वाले कोई senior citizen रिंगा कोई भार का प्रवासी आ गया और उसको जाने को नहीं रिंगा तो उनकी उत्ती मदद हम ये 9 तारीक के दिन करने वाले और नहीं तो हमारा पूरा बंद जाहिर हम आज करते हैं और आपको सभी का धन्यवाद electronic media का करना चाहते है जो आप हम हमेशा करते सिर्व एक ही मांगे कि गरीबों का प्रश्न है तो इसमें हमारा खंबीर तरीके से आपका साथ हमें लगेंगा कि हमारी मांगे जल्द से जल्द मुख्यमंत्री साब को पहुचे जैसा कि 20 लाग पर मिटे एक करोड़ के अबादी है तो इसमें सारे धर्म आते ह वो नजर अंदाज इसलिए कि जा रहे हैं क्योंकि माइनॉरिटी समझते है पर इसमें माईनॉरिटी के साथ बहुत होते हैं बहुत के साथ सिख समाज के भी रिक्षा वाले रहते हैं सारे समाज हिंदू समाज के हमारे जो पिछड़ी की गरीब समाज है सारे समाज यहाँ पे हाजिर होते हैं सब रिक्षा चलाते हैं वो ही नहीं चाहता किसी की माता जी नहीं चाहती कि उनका बच्चा रिक्षा चलाएं पर यह मजबूरी है कि आज पड़ा लिखा आथमी को भी रिक्षा चलाना पड़ रहा है क्योंकि वह 8000 कमा रहा है और यहां इंजिनियर भी बेकार रहे के उसकी पगार 5000 से जादा नहीं तो इसलिए नौ तारीक को जाहिर एलान करते और काईकवाड जी को आश्वासन देते कि हम आपके सथ खमीर तरीके से खड़ें